अगर आपके घर में भी इस तरीके की फटी पुरानी जीन्स रखी हुई है तो चलिए उसको उठाते हैं और बनाते हैं कुछ यूजफुल चीज़। तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल में। तो पूरा वीडियो देखिएगा, बहुत ही काम का वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो ये देखिए जो जीन्स है, ये जीन्स है जो कि पुरानी हो गई है, ये यूज नहीं हो रहा है, तो इसी का मैं आज आप लोगों के साथ reuse Idea बताऊंगी। तो पहले इसको मैं साइड में करती हूँ क्योंकि इसी तरीके का और भी जीन्स मेरे पास काफ़ी पड़ा हुआ था, तो उसी को कट करके मैं पहले ही रख ली थी। तो ये देखिए जीन्स का जो एक पैर होता है ना, मतलब एक पैर का जो जीन्स है उसको मैं कट कर ली हूँ और उसी को मैं बनाऊंगी। बस एक ही लेग के जो कपड़े हैं उसी से बन जाता है, उसमें आधा ही यूज होता है, ज़्यादा कपड़ा इसमें यूज नहीं होता है। तो अधिकतर हम क्या करते हैं कि जब पुरानी जीन्स फट जाती है कुछ भी तो फेंक देते हैं, तो उसको फेंकिए मत, इस तरीके से मैं इकट्ठा करके रखती हूँ और कुछ ना कुछ उसका इस्तेमाल करती हूँ। तो सबसे पहले जो बीच में ज्वाइंट आ रहा है तो उस ज्वाइंट को मैं खोल लेती हूँ। तो सबसे पहले अगर ये हाथ से ही खुल जा रहा है, अगर इसको उखाड़ेंगे तो सिलाई खुल जा रहा है तो खोल लीजिए, नहीं तो ये नहीं उखड़ रहा था, काफ़ी ज़्यादा मजबूती से इस पर सिलाई था। तो मैं इसको कैंची से कट कर दे रही हूँ। और ये बीच में जो मोटा वाला आ रहा है ना सिलाई वाला, उसको भी हम कट करेंगे। तो पहले मैं ये दोनों पार्ट को अलग कर देती हूँ बीच से खोल करके। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से हो जाता है। अब एक तरफ से नीचे से मैं बराबर कर दे रही हूँ कपड़े को। अब बराबर करने के बाद क्या है, देखिए इसका कोई फिक्स मेजरमेंट नहीं है, मगर फिर भी मैं आपको नाप करके दिखाती हूँ। नीचे से एक तो क्या है कि इसको सीधा करना है, नीचे देखिए मैं नापी तो आठ इंच था, तो ऊपर से भी मैं आठ इंच कर करके और कपड़े को पहले सीधा कर देती हूँ। तो सीधा पहले लंबे कपड़े को इस तरीके से कट कर लेना है। और जीन्स जो है थोड़ा मोटा भी होता है तो सख्त मटेरियल होता है, तो ये अच्छे से बन करके रेडी हो जाता है। आप जब भी बनाएं इस चीज़ को तो जीन्स से ही बनाएं। अब देखिए इसकी मैं लंबाई आप लोगों को अच्छे से बता दे रही हूँ, तेईस इंच लंबाई रखी हूँ। देखिए नहीं अगर नापना चाहते हैं तो अपने अंदाजे से भी बना सकते हैं, मैं बस आपको दिखाने के लिए नाप रही हूँ। तो यहाँ पे तेईस इंच इसकी लंबाई रखी हूँ। अब इस तरीके से देखिए डबल में फोल्ड कर लेना है इस कपड़े को। डबल में फोल्ड करने के बाद किसी भी तरीके, किसी भी तरफ से, यानी कि दोनों तरफ में से किसी भी एक तरफ से इस तरीके से तिरछा निशान लगा करके और इसको कट कर लेंगे। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से इसका लुक आएगा कटने के बाद। अब उसके बाद ये जो एक टुकड़ा था उसी को मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ। तो इसकी लंबाई है सिक्स इंच। अब नीचे वाला जो है ये एक मैं बड़ा रखूँगी सिक्स इंच, और जो बाकी का अभी दो पार्ट और कट करना है इसी तरीके से छोटा टुकड़े में। अब इसकी चौड़ाई आठ इंच थी तो चौड़ाई आठ इंच ही रखना है। तो और बाकी दो पीस और चाहिए, टोटल तीन पीस चाहिए। तो दो पीस जो है उससे मैं कम रखूँगी, एक थोड़ा बड़ा रखूँगी और बाकी दो और थोड़ा सा कम रखूँगी। तो एक से डेढ़ इंच आप कम कर सकते हैं, और अगर चाहें तो तीनों एक ही बराबर रखना चाहते हैं तो एक बराबर भी रख सकते हैं।
तो ये देखिए इसी तरीके से मैं कपड़े को रख करके कटिंग कर लेती हूँ ताकि बराबर तरीके से कट हो जाए। अब इसमें लगाने के लिए हमें पट्टी चाहिए, तो उसके लिए मैं देखिए सूट का बचा हुआ कपड़ा था उसी को यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ। तो थोड़ा इसमें कॉन्ट्रास्ट कलर का लीजिएगा, थोड़ा डार्क कलर में तो अच्छा लगेगा, यानी कि चमकीला जो कलर होता है उस तरीके से मिला करके लेंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। अब सिलाई का काम करना है, यानी कि हमें स्टिच करनी है। तो सबसे जो बड़ा वाला पार्ट था उसको हम रखते हैं साइड में। अब जो छोटे छोटे टुकड़े कट हुए तो जो बड़ा वाला पार्ट है उसको एक ही तरफ में, अब जो पट्टी लगाएंगे जिस कलर का उसी कलर का मशीन में धागा लगा लेना है। अब यहाँ पे मैं पीला पट्टी लगा रही हूँ तो पीले कलर का मशीन में धागा लगाई हूँ। कपड़े को उल्टा भाग जो कपड़े का है उसको ऊपर रखेंगे और जो पट्टी का सीधा भाग है उसको नीचे रखते हुए, यानी कि दोनों का उल्टा भाग जो है वो ऊपर के साइड रहेगा। और इस तरीके से सीधी सिलाई लगाते हुए हम पूरा स्टिच कर लेंगे। बस यहीं पे सीधा में एक तरफ ही स्टिच करना है, पट्टी के जैसा हमें इसको लगाना है। और इस तरीके से जब पलटेंगे और इसको ऊपर की तरफ टर्न करके हम इस पर सिलाई लगाएंगे तो बिल्कुल सीधा हो जाएगा। अब ये देखिए बिल्कुल इसके किनारे पे जो पीला वाला कपड़ा है उसी के ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है बिल्कुल किनारे में। और पक्की वाली सिलाई लगेगी हर जगह, कहीं भी इसमें कच्ची सिलाई नहीं लगेगी। अब ये देखिए इसी तरीके से सीधी सिलाई लगा लेना है। अब इसके बाद बाहर के साइड जो इसका किनारे है वहाँ पे भी मैं एक सिलाई लगा दे रही हूँ ताकि अच्छे से फिनिशिंग आए और मजबूती भी अच्छे से आ जाए। अब सेम तरीके से हमें दो पीस जो है उसको भी रेडी कर लेना है। बस एक पीस जो है उसमें एक ही तरफ पट्टी लगाना है और दोनों पीस जो है उसमें दोनों तरफ पट्टी लगा लेना है। अब ये देखिए इसी तरीके से मैं रेडी कर ली हूँ, दोनों पट्टी में दोनों तरफ लगाई हूँ और एक पट्टी में बस एक ही तरफ लगाई हूँ। अब ये जो बड़ा वाला पीस है उसको ले लेना है, अब उसको सीधा रखना है इस तरीके से। बड़े वाले पीस को जो नीचे से चौकोर है वहाँ से हमें अटैच करना है। अब ये देखिए इसको भी सीधा रखना है, जो पाउच बनाई हूँ उसको भी इस तरीके से सीधा रखना है। और सीधा रखते हुए कपड़े में थोड़ा सा मार्जिन रखते हुए हम पक्की वाली सिलाई लगा करके अटैच कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से दिखाई भी दे रहा है कि कैसे कहाँ पे सिलाई चला हुआ है। अब इसको भी हमें पैक करना है। ये देखिए इसी तरीके से अटैच कर देंगे सिलाई। अब यहाँ से क्या करना है कि कम से कम डेढ़ इंच की दूरी पे रखते हुए दूसरा पाउच को हम अटैच करेंगे। इस तरीके से जो दूसरा पीस है उसको भी अटैच कर लेना है। कम से कम डेढ़ इंच की दूरी ज़रूर रखेंगे। अब तीसरे वाले पार्ट को भी इसी तरीके से डेढ़ इंच की दूरी पर रखते हुए हम अटैच कर लेंगे। अगर आप चाहें तो इसमें नाप करके निशान लगा लें, नहीं तो ऐसे अंदाजे से भी कर सकते हैं। अगर थोड़ा सा इधर उधर भी हुआ तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अभी देखिए पूरी सीधी सिलाई लगाने के बाद दूसरे तरफ भी हमें इसी तरीके से अच्छे से कपड़े को सेट करना है और दूसरे तरफ भी सिलाई लगा करके अटैच कर देना है।
कितना अच्छा।
ये देखिए इधर भी मैं ऐसे ही सिलाई लगा करके बंद कर दे रही हूँ।
अब इसी तरीके से सीधी सिलाई लगाते जाएंगे और ये बंद होते जाएगा। अब इसके ऊपर जो ये नीचे वाला जो है वो तो बंद हो चुका है, हम नीचे से सिलाई लगाए हैं, तो जब ऊपर वाला जो दो पाउच बना हुआ है ना उसके नीचे साइड भी हम इसी तरीके से बिल्कुल किनारे पे सिलाई लगा करके इसको बंद कर देंगे। ऊपर के साइड बंद नहीं करना है, बस नीचे के साइड। और इस तरीके से देखिए हमारे पास तीन पैकेट बन करके रेडी हो चुका है। ये देखिए एक पैकेट सबसे ऊपर है, फिर बीच में है, फिर नीचे है। नीचे वाला थोड़ा बड़ा मैं बनाई हूँ। अब इसको उल्टा रखेंगे और फिर से उसी तरीके से हमें चारों तरफ इसके पट्टी को अटैच कर लेना है। पहले हम इस तरीके से रखते हुए सीधी सिलाई लगाते हुए चारों तरफ अटैच कर देंगे। अब ये जहाँ पे कॉर्नर आ रहा है ना वहाँ पे एकदम छोटा सा बारीक सा प्लेट डालेंगे और इसी तरीके से सिलाई लगा लेना है। अब इसी तरीके से घुमाते हुए पूरे में हम सिलाई लगा देंगे। अब ये देखिए जहाँ पे ये तिकोना बना हुआ है वहाँ पे भी हमें इसी तरीके से सुई को अंदर रखना है, मशीन में कपड़े के अंदर रखना है और इस तरीके से घुमाव देते हुए हम, और यहाँ पे लास्ट वाला जो है वहाँ पे हम क्या करेंगे, एक लूप बनाएंगे। तो उसके लिए दो इंच एक्स्ट्रा मैं पीले वाले कपड़े को रखूँगी बाहर के साइड और उसके बाद कपड़े को कट कर दूँगी। ये देखिए यहाँ पे मैं दोनों साइड से दो दो इंच रख रही हूँ ताकि ये इसमें टांगने के लिए बन जाए इसी के साथ में ही। आप चाहें तो अलग से भी बना करके इसमें लगा सकते हैं। अब पूरे में सिलाई लगने के बाद इसको भी इधर से सीधे तरफ टर्न करते हुए और थोड़ा सा कपड़े को फोल्ड करते हुए फिनिशिंग के साथ हम पूरे में सिलाई लगा करके अटैच कर देंगे। ये देखिए कपड़े को हल्के हाथों से मोड़ते जाएंगे, थोड़े थोड़े दूरी पे मोड़ते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। अब पूरे में सिलाई लगाने के बाद इसके किनारे पे भी मैं सिलाई लगा दे रही हूँ। आप चाहें तो किनारे पे सिलाई नहीं भी लगा सकते हैं, मैं लगा रही हूँ क्योंकि जो कपड़ा था पीला कलर वाला वो थोड़ा पतला ज़्यादा था, इसी वजह से मैं सिलाई लगा रही हूँ ताकि मजबूती आ जाए। अब ये देखिए इस तरीके से बन करके रेडी हुआ है। इसका दो दो मैं जो एक दो इंच इधर दो इंच उधर रखी थी उसको भी मैं साथ के साथ सिली थी। अब बस इसको ज्वाइंट करना है, उल्टे साइड से रखते हुए पकड़ते हुए दोनों लूप्स को और सिलाई लगा दूंगी दो तीन बार करके, तो ये पक्की तरीके से ज्वाइंट हो जाएगा। अब इसको इस तरीके से पलटेंगे तो सीधा हो जाएगा। अब ये देखिए बहुत ही हमारा काम का चीज़ ये बन करके रेडी हुआ है। आप इसको कहीं भी टांग सकते हैं और कोई भी छोटा मोटा जो सामान होता है जो इधर में घर में अगर आपके छोटे छोटे बच्चे हैं तो काफ़ी सारा चीज़ें ऐसा होगा कि इधर उधर पड़ा होगा तो उसको भी इसमें डाल सकते हैं। अपना ही बिंदी लिपस्टिक कोई भी चीज़ रखने में आप इसको यूज कर सकते हैं। तो पुराना जीन्स फेंके नहीं, उससे कुछ न कुछ यूज हो जाता है। कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा। Thank you so much.